मूवी की शुरुआत होती है एक आम युवा की तरह ज़िंदगी गुजार रहे एक डीजे से जिसका नाम Shiva है। Shiva की नज़र दशहरे के मेले में आई हुई एक लड़की ईशा पर पड़ती है। यह दोनों आपस में बार बार टकराते हैं जैसे किस्मत इन दोनों को मिलाना चाह रही हो और जल्दी दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। समय गुजरता है और ईशा को Shiva से जुड़ी हुई कुछ शक्तियों के बारे में पता चलता है। यह शक्तियाँ देख ईशा हैरान हो जाती है क्योंकि Shiva का आग से कुछ अनोखा रिश्ता होता है और आग उसे नहीं जलाती है। ऐसे ही कहानी आगे बढ़ती है और Shiva को ब्रह्मांड की दुनिया में हो रही उथल पुथल और दुनिया से जुड़ी हुई कुछ घटनाओं का आभास होने लगता है, लेकिन असल ज़िंदगी में ब्रह्मास्त्र के बारे में Shiva को कुछ भी पता नहीं होता है। अच्छी शक्तियों के साथ साथ Shiva को कुछ बेहद बुरी शक्तियों को भी महसूस होने लगती हैं, जो कि किसी भी बुराई की सीमा तक जाकर सर्वशक्तिशाली अस्त्र ब्रह्मास्त्र को हथियाना चाह रही होती हैं। लेकिन Shiva ये नहीं जानता है कि ऐसा क्यों, कैसे और कहाँ हो रहा है। अपने प्यार ईशा की मदद से Shiva धीरे धीरे पहेलियों को बुझाना शुरू करता है, जो उसे सबसे पहले नंदी अस्त्र Nagarjuna और फिर ब्रह्मास्त्र के गुरु Amitabh Bachchan तक पहुंचाती हैं और वहां उसे पता चलता है कि वह खुद एक अग्नि शस्त्र है। Shiva अपनी शक्ति को जानना शुरू कर देता है। तभी अंधेरे की रानी Junoon Mouni Roy ब्रह्मास्त्र को पाने के लिए वहां आक्रमण कर देती। अब Shiva, ईशा और ब्रह्मास्त्र के सदस्य सब मिलकर कैसे ब्रह्मास्त्र की सुरक्षा करते हैं, यही इस कहानी का प्लॉट है और इसी कहानी के इर्द गिर्द यह कहानी घूमती है। यह जानना काफी दिलचस्प होगा कि Junoon की आखिर कहानी क्या है और उसके गुरु कौन है। बता दें यह फिल्म का पहला पार्ट है, दूसरे पार्ट को भी जल्दी रिलीज किया जाएगा।